Hello everyone, chef Durga here. तो मैं आज आप लोगों को फाइनली मोमोज का रेसिपी लेके आ रहा हूँ आपके सामने। तो इसका प्रोसीजर क्या क्या है, कैसे करते हैं, ये आप सामने देख सकते देख सकते हैं। आपको मोमोज बनाने के लिए कितनी चीज़ सामान की ज़रूरत है आप सामने से देख सकते हैं। तो देखिएगा क्या क्या चीज़ लगता है, क्या क्या चीज़ चाहिए आपको मोमोज बनाने के लिए। स्टीमर आप देख सकते हो, मेन इंग्रेडिएंट्स है मैदा। आप सामने देख सकते हो चिकन, कोरिएंडर लीव्स चॉप किया हुआ, चॉप ओनियन, सॉल्ट, गार्लिक और बटर। एक छोटा सा थाली ले लीजिएगा और आपको ये रोलिंग पिन की ज़रूरत पड़ेगी। अब ये छोटा सा जो एम्प्टी थाली है इसमें हम ये मैदा जो है, ये मैदा को मिक्स करेंगे, ठीक है। इसे थोड़ा सा ये कर लीजिएगा, थोड़ा लिमिट से पानी का सा पानी दे रहा हूँ। बस ये लगभग तैयार हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं ये एकदम करेक्ट हो गया, ज़्यादा गिल्ला भी नहीं और ज़्यादा टाइट भी नहीं। और मार के इसको कम से कम डो को आप 20 से 25 मिनट रख लीजिएगा। ये डो 20 से 25 मिनट जब तक रेस्ट करेगा तब तक हम ये जो इंग्रेडिएंट्स है इनको हम थोड़ा तड़का लगा लेते हैं, ठीक है। तो आप आपके सामने हम तड़का लगाते जा रहे हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। 20 से 25 मिनट हो गया जो डो रेडी किया गया। अब हमें ये जो स्टीमर है इसको ग्रीस कर लेना चाहिए। ऑयल या फिर कोई बटर का ब्रश से ग्रीस कर लीजिए कि नहीं ये यहाँ ना चिपके, ठीक है। ये मेरा पूरा ग्रीस हो गया, स्टीमर परफेक्ट ग्रीस हो गया। तेल से भी कर सकते हो और बटर से भी कर सकते हो आप, लेना चाहिए। आप देख सकते हो तो गाइस ये पानी डाल दिया। हम गरम करने के लिए लेके जा रहे हैं, गैस के ऊपर रखने जा रहे हैं। आ, ये स्टीम ये गैस के चूल्हा के ऊपर चढ़ा दिया और थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा दिया, ठीक है। और ऊपर ढक्कन लगा देंगे, जल्दी गर्म हो जाए। जो मैंने आटा लगा के रखा था ये तैयार हो गया। अब इसका मैं जो क्लीन फेल जो मारा था उसको रिमूव कर रहा हूँ। आप सामने देख रहे हो, इसको थोड़ा सा डस्ट करूंगा मैं, उसके बाद गोल गोल घुमाऊंगा और मैं काट दूंगा उसको छोटा छोटा, ठीक है। देखिए आप काट रहे हैं, मैं कैसा काट रहा हूँ। बस उसको वापस मैं डस्ट करूंगा मैदे से, वापस रोलिंग पिन जैसा बनाऊंगा गोल गोल घुमा के। ये देखिए आप नीचे पेड़ा बनाने के लिए ये एक्चुअली ये तैयार हो गया। अब मैं इसको चॉपर से काटूंगा छोटा छोटा पेड़ा बनाने के लिए। ये देखिए काट दिया। अब मैं इसे अपने हाथों से दबाऊंगा। ये देखिए थोड़ा थोड़ा डस्ट कर करके दबाना है इसको। अब ये देख सकते हैं आप पेड़ा बन गया मस्त चपटा, क्योंकि ये बेलने के लिए इजी होता है। ये देखिए मैं बेल रहा हूँ रोलिंग पिन से, एकदम बिल्कुल गोल गोल घूम रहा, गोल गोल घुमा। आप सामने दिख रहे, एकदम मस्त गोल गोल घुमा। ये हो गया, ये तैयार। अब मैं ये लूंगा और बीचों बीच भाग में वो जो चिकन जो मैरिनेट करके रखा है वो चिकन डाला मैंने और धीरे से साइड से मैंने क्लिप किया और धीरे धीरे मैं बाइंडिंग देके जा रहा हूँ। आप देख रहे हो सामने कैमरा में मैं बाइंडिंग दे रहा हूँ। मस्त में थोड़ा टाइट होना चाहिए अंदर, इसके लिए मैं अंगूठा से दाब रहा हूँ। ये देख सकते हैं आप, अब ये तैयार हो गया चिकन मोमो। इससे पहले भी मैंने बनाया था स्टीमर के अंदर जो है ये मैंने रख दिया। दूसरा भी ऐसा सेम कर रहा हूं मैं, सेम ये भी कर रहा हूं। ये देखिए मस्त हो गया। अब इसको भी स्टीमर के अंदर रख दिया। अंदर जो पड़ा हुआ है वो वेजिटेबल है, दो दूसरा दिख रहा है आप। ये जो तीसरा भी मैंने ऐसे कर रहा हूँ, बाकी सब ऐसे ही करना है आपको, सब सेम, ठीक है। आप दिखा ये सब सेम किया। अब एक अलग तरीका का मोमो बनाऊंगा मैं। ये देखो मैंने क्लिप किया, वापस घुमाते गया। एक्चुअली ये जो मोमोस है ये होटलों में फ्रॉन्स के उसमें देते हैं, ये सेव है। तो ये मैंने चिकन में बनाया ये क्योंकि आपको दिखाने के लिए मैंने तीन तरीका का बनाया, दो तरीका का मैंने आपको दिखाया, एक तरीका का नहीं दिखाया। वापस मैंने इसको भी लेके जाके स्टीमर में रखूंगा। तैयार हो गया, ये देख सकते हैं आप, खूबसूरत सा बन गया। दूसरा भी सेम आप देखिएगा, सेम ऐसे कॉपी कीजिएगा। दे, देखिए ये सेम हो गया दूसरा भी। अब ये भी अब रख लीजिएगा अंदर मस्त में वो करके ये तैयार हो गया। बस ये रख दिया। आप सामने देख रहे हो तीन तरह का मोमो बनाया, एक वेज का सेव है, दूसरा फ्रॉन्स का सेव है, तीसरा चिकन का सेव है। मैं आपको चिकन का सिखाया आज, ठीक है। फ्रॉन्स का ऐसे मैंने दिखाया आपको। बाकी बटर लगा दीजिए ऊपर, ग्लेस बहुत अच्छा ग्लेस आएगा। और स्टीमर में डाल दीजिए गर्म होने के लिए, ऊपर से ढक्कन लगा दीजिएगा। ये मोमो पकने के लिए छोड़िए। तब तक अभी हमको कुछ करना है, जो उसका चटनी बनाना है, टमाटो और ये मिर्ची। कढ़ाई में पानी डाल दिया। अब इसमें टमाटो डाल दीजिए और मिर्ची भी डाल दीजिए।
तीन टमाटर लिया, बाकी काश्मीरी मिर्ची लिया। थोड़ा उबलने दीजिए इसको, ठीक है? थोड़ा सा हिला दीजिए कि बराबर भीग जाए। हाँ ये देखे, हो गया। सिक्सटी परसेंट पका, ठीक है? प्लेट में ले लीजिएगा और इसका स्किन आउट कर लीजिएगा। स्किन डाइजेस्ट के लिए भी अच्छा नहीं है और ये स्ट्रक्चर भी अच्छा नहीं देता। ये सेसमी सीड, व्हाइट तिल। अब कढ़ाई में थोड़ा तेल डालिए, उसमें गरम कीजिए तेल, गार्लिक डाल दीजिएगा थोड़ा। ये देखिए गार्लिक डाल दिया। अब green chilli, red chilli plus ये सब मिला के जो आपको सामने स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, ये सब चीज़ भूनना है आपको। और टमाटर को हल्का से तोड़ना। अब ऐसा टमाटर को तोड़ दिया, उसको थोड़ा बराबर भूज लीजिए, ठीक है। अब ये भूज लिया। अब मैं एक मिक्सर रेडी करता हूँ। मिक्सर का जार में मैं ये डाल दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने जो सेसमी है उसको कढ़ाई में वापस भूज लूंगा, उसको एकदम ब्राउन करूंगा। ब्राउन करोगे तो टेस्ट आएगा, कच्चा में टेस्ट नहीं आता इसके लिए। ये भी मैंने सेम वो जार में डालने जा रहा हूँ। ये देखिए डाल दिया, ये इतना डाल दिया। अब मैं इसमें थोड़ा सॉल्ट डाल लेता हूँ टेस्ट के लिए, अपने टेस्ट के हिसाब से, और इसको मैं मिक्सर में रख के पीस लेता हूँ। आप सामने देख रहे हैं मस्त आया। ये देखिए चटनी रेडी। अब मैं प्लेट में डालूंगा। हाँ, अब मैं देखूंगा मोमो मेरा तैयार हो गया। सबसे पहले वेज मोमो का प्लेटिंग करूंगा मैं, ठीक है। वेज मोमो ये निकाला मैंने एक, देखिए चटनी के ऊपर रख दिया मैंने। बाकी भी ऐसे करना है, साइड साइड से रख के और ऊपर चटनी डाल दिया और एक मस्त हॉप्स रख दूंगा मैं उसमें। बस मजेदार दिखा आपको, ये मजेदार बन गया वेज मोमो का प्लेटिंग। ये Chef Durga. और ये चिकन का जो मैंने आपको बैंडिंग दिखाया था वो चिकन है।
दोस्तों आप लोगों ने फाइनली पूरा वीडियो देख लिए, तो आप चैनल में नए हैं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना नहीं भूलिएगा। और ऐसा वीडियो लेके आते रहूँगा मैं। Thank you.